अप सबी का स्वागत है आज के वीडियो में लेपलास ट्रांस्वार्म ये यूनिट को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका एक प्रॉल्म सॉल्ल करेंगे और ये आज लेपलास ट्रांस्वार्म का लेक्चर नंबर 32 है तो देखे जो प्रॉल्म आज हमें सॉल्ल करना है वो आपके सामने है कॉश्चन में क्या लिका है हम पढ़ेंगे कॉश्चन में लिका है तो चलो हम ये प्रॉल्म सॉल्ल करेंगे और ये प्रॉल्म सॉल्ल करने के लिए आपको लेपलास के formulas और laplace की property number 3 पता होनी चाहिए तो आप आसानी सी यह problem solve कर सकते हैं वैसे इसके पहले हमने सभी properties के उपर special videos बनाये थे वो videos आप देख सकते हैं laplace की सभी properties की जानकारी आपको हो जाएंगी तो यहाँ पे अगर हम इसके यूज करके इसका value हमें भी find out कर सकते हैं तो चलो हम यहाँ पे solve करेंगे i1 is सबसे पहले laplace of sin square t sin square t का हमें पहले लेपलास ले लेना है तो sin square t का directly laplace नहीं हो सकता क्योंकि laplace का sin t का formula है या cos t का formula है sin square या cos square का directly formula नहीं है तो तो यहाँ पे हमें काम करेंगे, यहाँ पे जो sin square है, उसमें जो power 2 है, वो हमें हटाना पड़ेंगा, तो indirectly हम यहाँ पे sin square theta का formula का formula क्या है, अगर आपके पास formula नहीं लिखा है, तो आप formula notebook में लिख के रखो, देखो formula ऐसा है, that is sin square theta equals to 1 minus cos of 2 theta divided by 2, यह formula का हम use करने वाले है, त तो हम इसको अगर solve करें, formula अगर हम यहाँ apply करें, तो कुछ ऐसा हो जाएंगा, laplace of 1 minus cos of 2t divided by 2, ऐसा हो जाएंगा, तो finally, यहाँ पे sin square t जो था, वो यहाँ पे power जो हट चुका है, और अब हम इसका आसानी से laplace ले सकते हैं, यहाँ पे इसका laplace करने के लिए सबसे पहले एक काम करेंगे, यह जो denominator में 2 है, उसको हम बाहर ले लेंगे, तो कुछ ऐसा हो जाएंगा, देखो 1 by 2 बाहर आ गया, और यह हो जाएंगा, that is laplace of 1 minus cos of 2t, तो चलो, अब इसका laplace लेंगे, तो 1 by 2 बाहर है, laplace of 1, laplace of 1 क्या होता है, देखो standard है, laplace of 1 होता है 1 by s, formula यह standard है, अगर आपके पास formula नहीं लिखा है, तो आप लिख की रखो, laplace of 1 होता है, 1 by s, और laplace of, यहाँ पे cos of 80 का formula हम यहाँ पे use करने वाले है, जो की है, s by s square plus a square, ठीक है, क्योंकि यह cos 80, देखो, यहाँ पे cos 2t के formula, जो है, वहाँ पे हम cos 80 का formula apply करने वाले है, a के जगा यहाँ यहाँ के according अगर चले, तो कुछ ऐसा हो जाएंगा, cos 2t का laplace s by, that is s square plus 2 square, it means 4, तो यह हमने finally laplace ले लिया है, ठीक है, और left side में क्या है, तो left side में है laplace of sin security, ठीक है, तो finally इस तरह से यहाँ पे यह देखिए, sin security का laplace करने के बाद यह ऐसा आया है, लेकिन अगर आप यहाँ denominator में t नहीं है, तो हमें क्या करना पड़ेंगा, हमें इसके left side में t से divide करना पड़ेंगा, तो चलो left side में t से divide करते हैं, अगर left side में t से divide कर लेंगे, तो यह term आपको मिल जाएंगा, लेकिन left side में t से divide करेंगे, तो right side में क्या करेंगे, तो यहाँ पे right side में हमें integration करना पड करो तो राइट साइड में आपको इंटिग्रेशन करना है विद रिस्पेक्ट टू एस देखो प्रॉपर्टी नंबर थी का स्टेटमेंट हम यहाँ पे लिखते हैं कि लैपलास ओफ एफ आफ आफ टी बाइ टी लैपलास ओफ एफ आफ टी बाइ टी इक्वस टू इंटिग्रल देट इस फ्रॉपर्टी नंबर थी का यह स्टेटमेंट रहेंगा कि अगर आप लेफ्ट साइड में टी से डिवाइड करेंगे तो राइट साइड में इंटिग्रेशन करना है वि बाइ टी एंट टेक एंट टेक इंटेक इंटिग्रेशन फ्रॉम एस टू इंफिनिटी डियस इन आरेचेस यह हमने स्टेटमेंट में लिग दिया है और अब देखो डिवाइड करने के बाद यह क्या होता है तो लेफ्ट साइड में यह हो जाएंगा लेपलास ओफ साइन स प्रॉम एस टू इंफिनिटी ऐसा हम लिखेंगे और यह पूरे इसका इंटिग्रेशन करना है तो यहाँ पर हम लिखेंगे इसके अंदर के टर्म्स वन बाइस माइनस एस बाइस क्यार प्लस फोर ठीक है और इंटिग्रेशन विट रिस्पेक टू एस है इसलिए डियस तो और फाइनली इस तरह से यह हमने यह हमने रेखाओ statement में लिखा है divide LHS by T and take integration with respect to S that is DS आ गया in RHS तो यह हमने left side में T से divide कर लिए और right side में हमने यहाँ पर integration कर रहे है इस तरह से यह हमने लिख लिया है और अब हमें right side को integrate करना है left side को अभी कुछ भी करने की जरूत नहीं है बस right side को आपको solve करना है इसको integrate करना है integrate करने के बाद उसको limit वगरे put up करने के बाद उसके through एक answer आएंगा वो answer का use करके फिर हम यह solve करेंगे इसका value find out करेंगे ठीक है तो चलो अब इसको integrate करना शुरू करता है तो यह हम लिखेंगे that is laplace of that is sin square t by t ठीक है यह हमने सबसे पह integrate करना है तो हमें काम करेंगे पहले थोड़ा सा adjustment करेंगे क्योंकि यहाँ पे हम formula कुन सा use करने वाले है देखो formula हम use करेंगे यह that is integration of 1 by x dx ठीक है integration of 1 by x क्या होता है तो यह होता है log of x यह होता है तो यहाँ पे आसानी से यह देखो यह 1 by s है तो 1 by s को आसानी से यह formula से integrate कर सक तो 1 by S का हो जाएंगा log S लेकिन यह formula अगर आपको यहाँ पर यूज करना है तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेंगा numerator में denominator का differentiation exist करना पड़ेंगा ठीक है क्योंकि यह जो 1 by X है उसमें से numerator 1 है जो की denominator का differentiation है अगर ऐसा होता है तो ही वो log X it means log of denominator होता है तो यहाँ पर उपर में S है जबकि denominator को अगर आप differentiate करेंगे तो उसका answer आता है 2S तो उपर में 2S है क्या? नहीं है only S है तो हम एक काम करेंगे उपर में 2S exist करेंगे तो adjustment करने के लिए देखो क्या करेंगे तो यह 1 by 2 बाहर है then integration from S to infinity then यहाँ पर 1 by S ठीक है? minus हम एक काम करेंगे 1 by 2 से यहाँ multiply करेंगे और अब numerator में 2S लिख लेंगे और denominator में S square plus 4 यह हम ऐसा लिखेंगे और बाहर है DS यह देखो यह जो हमने लिखा है यह काफी important step है यहाँ पर हम adjustment कर रहे है numerator में S था हमने उसके जगा यहाँ पर 2S ला लिए और यह 2 को cancel करने के लिए कट करने के लिए यहाँ 1 by 2 से multiply कर लिए और अब हम यहाँ पर असानी से यह formula यूज गर सकते है और इसको integrate कर सकते है यहाँ यहाँ पर भी होता है use और यहाँ पर भी होता है तो यह हम यहाँ पे लिखेंगे 1 by 2 बाहर है integration ले लेंगे तो यहाँ पे क्या बचेंगा 1 by S का हो जाएंगा that is log of S ठीक है यह formula यहाँ पे use किये और यह minus 1 by 2 बाहर है और यहाँ पे यह हो जाएंगा that is log of denominator that is S square plus 4 log of denominator क्यों हुआ क्योंकि numerator में numerator में denominator का differentiation है ऐसे में आप आसानी से यह formula यहाँ पे use कर सकता है तो हमने वो किये और अब हम यहाँ पे limit भी यहाँ लिख लेंगे from S to infinity ऐसा है देखो यह lower limit यह upper limit और यह limit किसकी है तो यह S की limit है क्योंकि यहाँ पे integration with respect to S हो रहा है तो यहाँ पे अब हमें limit put up करना है लेकिन limit अभी आप put up कर नहीं सकते वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे देखो log of S है अगर आप S के जगा infinity put up कर लेंगे तो वो log of infinity हो जाएंगा और log of infinity infinity होता है तो अगर आप यहाँ infinity लेके solve करोंगे तो वो meaningless हो जाएंगा ऐसे में हम एक काम करेंगे सबसे पहले यहाँ पर log के सामने जो S है उसको हम remove करेंगे अगर आप log के सामने का S अगर आप remove कर लेते हैं तो फिर आसानी से वाहाँ पर यह solve हो सकता है कैसे solve होंगा देखो यहाँ पे सबसे पहले हम एक काम करते है यह जो 1 by 2 है इसको हम बाहर ले लेंगे 1 by 2 को अगर आप बाहर लोंगे तो बाहर हो जाएंगा 1 by 4 क्यों यहाँ अल्रेडी 1 by 2 है यह 1 by 2 बाहर आएंगा तो वो 1 by 4 हो जाएंगा लेकिन जब आप 1 by 2 यहां से बाहर निकाल रहे हैं तो यह पहले time को 2 से multiply करना पड़ेंगा तो यह हो जाएंगा 2 of log s यह ऐसा हो जाएंगा और यहां पे बचेंगा log of s square plus 4 ठीक है? और यह limit from s to infinity ऐसा है और अब हमें एक काम करेंगे यहां पे 2 log s में यह जो 2 है वो s के power में चले जाएंगा ठीक है? तो यह 1 by 4 बाहर है अभी भी और यह हो जाएंगा log of s square ऐसा हो जाएंगा log of s square और फिर यह minus log of s square plus 4 ऐसा और limit है from s to infinity ठीक है? यह हमने कैसे किये? क्योंकि यहां पे rule क्या लगा है? हमने देखो rule ऐसा है log of a to the power b यह हमेशा b log a होता है ठीक है? जो भी a का power है वो बाहर आता है तो b log a होता है तो यह formula हमने यहां पे use किया है और अब यहां पे हम क्या कर सकते है? यहां पे देखो log a minus log b के form में है तो log a minus log b log a by b होता है formula हम यहां पे बता रहे आपके पास कोई भी formula अगर नहीं होता है लिखा तो आप तुरंट लिख लिया करो तो log a minus log b यह formula हम use करने वाले है log of a by b का यह formula अब हम यहां पे use करेंगे देखो log a minus log b के form में है तो यह हम यहां पे लिखेंगे 1 by 4 ठीक है? और यह हो जाएंगा log of numerator में s² और denominator में s² प्लस 4 ठीक है? और यहां पे यह bracket complete और limit है from s to infinity अभी तक हमने देखो कहीं पे भी limit put up नहीं किया है अभी सिर्फ हम थोड़ा सा adjustment कर रहे है तो यहां पे अब हम limit put up कर सकते है क्या नहीं अभी भी आप limit put up कर नहीं सकते है क्योंकि देखो log के सामने अभी भी s है तो यहां पे हमें काम करेंगे यह s को remove करने के लिए numerator और denominator में से s को cancel करेंगे उसके लिए denominator में से s² को common ले लेंगे तो देखो common लिए तो क्या होंगा? तो 1 by 4 बाहर है तो यहां बचेंगा log of numerator as it is लेकिन denominator में से s² हम ले लेंगे common तो यहां बचेंगा 1 plus 4 by s² ऐसा बचेंगा ठीक है? और यहां पे bracket दे देंगे from s to infinity यहां पे limit यहां पे लिख देंगे देखो कुछ ऐसा हमने क्या किये? denominator में से s² common ले लिए तो यहां पे 1 आ जाएंगा और यहां पे 4 by s² आ जाएंगा और अब यहां पे s² s² cancel हो जाएंगा यह देखो cancel हो गया और अब cancel होने के बाद जो बचेंगा उसमें अब आपको limit put up करना है s की limit है तो s की upper limit infinity और lower limit s वो अब आपको यहां पे put up करना है अब आप यहां properly check करेंगे तो lock के सामने directly s नहीं है जबकि यहां पे जो s है वो 4 by s² है it means वो denominator में है तो अब उसका उतना effect नहीं पड़ेंगा lock के सामने directly s नहीं है तो अब आप आसानी से यहां पे limit put up कर सकते है अब यह infinity नहीं आएंगा और यह आसानी से solve हो जाएंगा तो सबसे पहले हम upper limit put करेंगे फिर हम lower limit put करेंगे तो यह हम लिखेंगे 1 by 4 तो यह हम लिखेंगे 1 by 4 और log of देखो यह पूरा term by using upper limit तो log of 1 by 1 plus 4 by infinity यह देखो यह हमने लिखे upper limit यह हमने upper limit यहाँ पर put कर दिये और अब minus log of 1 by 1 plus 4 by s square और यह हमने लिखे lower limit देखो यह important step है हमने क्या किये यह पूरा term क्योंकि जहाँ देखो s square cancel होने के बाद उपर क्या बचा only one बचा तो यह पूरा term by using upper limit तो s के जगा upper limit put करना है यह पूरा term हमने यहाँ लिखे बस s के जगा infinity आ गया और अब यही पूरा term by using lower limit तो यह देखो यह पूरा term हमने लिखे by using lower limit s square के जगा यह means s के जगा फिर से s आ गया तो इस तरह से और अब यहाँ पर यह 4 by infinity है 4 by infinity क्या हो जाएंगा zero हो जाएंगा क्योंकि anything by infinity zero होता है कैसे चलो वो भी आपको बता देते है इतना तो आपको पता होंगा कि anything by zero infinity होता है यह तो आपको पता है anything by zero infinity तो infinity इधर लेके आओ जिरो उधर लेके जाओ तो anything by infinity यह zero हो जाएंगा हमने अगर उसका यह देखो अगर हमने उसका place अगर exchange किये तो कुछ ऐसा हो जाएंगा infinity यहाँ लाओ, 0 वहाँ लाओ तो anything by infinity 0 हो जाएंगा ठीक है? तो यहाँ पर यह 4 by infinity है यह 0 हो जाएंगा तो अगर यह 0 हो जाएंगा तो कुछ ऐसा बचेंगा तो यह हम लिखेंगे 1 by 4 और यह log of 1 by 1 plus 0 ऐसा हो जाएंगा देखो ठीक है? यह 1 by 1 plus यह 0 हो गया और इधर जो है वो same to same रखो minus आप चाहें तो यहाँ पर cross multiplication कर सकते हैं देखो 1 plus 4 by square है cross multiplication करेंगे लेकिन हम एक काम करेंगे हम उसको next step में multiply करेंगे यहाँ पर बस हम यहाँ पर ऐसा लिखेंगे log of 1 that is 1 plus 4 by square फिराल हम सिर्फ इसको ऐसा ही लिखते हैं अगले step में हम यहाँ पर cross multiplication कर लेंगे देखो यहाँ तक ठीक है? ओके? और अब यहाँ पर आगे क्या कर सकते हैं? आगे देखो क्या होँगा log of यहाँ देखो 1 by 1 है log of 1 log of 1 क्या होँगा? 0 log 1 0 यह term पूरी तरह से 0 हो जाएगा और यहाँ पर cross multiplication करना है तो चलो next step देखते हैं क्या हैंगा तो हम यहाँ पर लिखते हैं जगा यहाँ पर कम है तो हम यहाँ पर लिख लेंगे तो 1 by 4 बाहर है तो यह हम 1 by 4 बाहर रखते हैं और यह देखिए यह log 1 0 हो गया तो यह हम लिखेंगे 0 minus यहाँ 0 हो गया और यह minus log of यहाँ पर cross multiplication करेंगे तो denominator में हो जाएगा s square plus 4 और जो denominator का s square है एक और वो उपर आ जाएगा तो यह हम लिखेंगे log of that is s square by s square plus 4 ऐसा हो जाएगा ठीक है यह देखिए यह important step है यहाँ पर cross multiplication करेंगे तो s square plus 4 और जो s square है वो एक और वो उपर चले जाएगा तो यह ऐसा बनेगा simple और अब यह 0 लिखने की जरूत नहीं है minus है यहाँ पर तो minus अगर आप यहाँ बाहर लेंगे तो यह minus ऐसा बाहर लेने के बाद हो जाएगा minus 1 by 4 और फिर log of s square by s square plus 4 यह ऐसा हो जाएगा ठीक है और यह minus को अगर आपने remove किये तो minus remove करने के बाद यह हो जाएगा 1 by 4 log of s square plus 4 divided by s square यह देखिए यह ऐसा हो गया यह minus remove करने पर यह log की property है कि numerator और denominator का आप place change कर सकते है तो वही हमने किये minus को हटा दिये numerator की चीज़ जो है वो denominator में गई और denominator का s square plus 4 वो numerator में आ गया यहाँ तक हमने solve किये और इसको solve करने की ज़रूत नहीं ही यह sufficient है तो यह हमें क्या मिला यह हमें laplace of s square t by t का यह हमें answer यहाँ पे मिल गया यह देखो यह हम क्या find out किया है यह हम laplace of s square t by t find out कर रहे तो यहाँ से हमने start किये और यहाँ तक हमने complete किये और यह laplace of s square t by t का इतना answer मिल गया लेकिन अब इसका use कैसे करेंगे देखो problem complete नहीं हुआ है हमने सिर्फ यह देखो problem में दो चीज़े solve करने के लिए कहा है problem में इसका laplace करने के लिए कहा है तो इसका laplace हमने ले लिए यह देखो इसका laplace का यह answer है लेकिन अभी भी problem complete नहीं हुआ क्योंकि question मिल लिका है hence find यह देखो यह integral का value हमें find out करना है अब इसका value कैसे find out करेंगे वो देखो उसके लिए हमें काम करेंगे हम इसी answer का use करेंगे तो यह इसका कैसे use होता है वो देखो तो उसके लिए हमें यहाँ पर laplace का definition apply करना पड़ेंगा तो चलो देखते है laplace का definition इसको फिलाल हम मिटा देता है उमीद करता है कि यह पूरा आपको समझ में आया होगा तो अब हम यहाँ से continue करेंगे देखो इसके पहले जो हमने find out किये थे वो हमने यहाँ पर लिख लिया है we have that is laplace of sin square t by t equals to 1 by 4 log of s square plus 4 by s square तो यह हमने इसके पहले find out किये थे जो कि इसका result था ठीक है और अब हमें इसका value find out करना है देखो यह integral दिया है हमें इसका value find out करना है तो हमें काम करेंगे इसको हम as a i ले लेंगे पहले तो हम यहाँ पर लिखेंगे let i equals to integral from 0 to infinity e to the power minus of t then sin square t by t इसका value हमें find out करना है यह integral हमने यहाँ पर as a i ले लिया है और अब इसका value find out करने के लिए हम यहाँ पर laplace का definition use करने वाले है laplace का definition क्या है देखो laplace का definition हम यहाँ पर लिख लेंगे by the definition by the definition of laplace तो laplace का definition हम यहाँ पर लगा देंगे laplace का definition क्या है यह होता है integral from 0 to infinity e to the power minus of st into f of t into dt यह है लेपलास का standard definition जो इसके पहले हर एक वीडियो में हमने आपको बताये थे तो यह definition का हम यहाँ पर use करने वाले हैं कैसे use करेंगे और कैसे इसका value find out होता है वो देखिए यहाँ पर अगर आप definition में properly check करेंगे तो laplace of f of t जो factor जो f of t बाहर है वही f of t देखो अंदर है यहाँ पर f of t है तो यहाँ पर भी f of t है अगर आप यहाँ पर 1 लेंगे तो यहाँ भी आपको 1 लेना पड़ेंगा यहाँ पे 2 लेंगे तो यहाँ पे भी 2 लेना पड़ेंगा यहाँ साइन लेंगे तो यहाँ पे भी साइन लेना पड़ेंगा कॉस लेंगे तो यहाँ पे भी आपको कॉस करना पड़ेंगा ठीक है और अगर हम यहाँ पे sin square t by t अगर आप put करेंगे तो यहाँ पे भी आपको वही लेना पड़ेंगा यह देखो, यहाँ पे क्या है laplace of, यह curly bracket के अंदर यह जो पूरा है, यह पूरा f of t है तो यह पूरा यहाँ पे ले लो तो यहाँ पे हम इसको ऐसा लिख सकता है therefore, laplace of f of t के जगा sin square t by t ऐसा हम यहाँ पे put करेंगे, देखो यह जो curly bracket के अंदर यह पूरा यह factor है, f of t तो इसको हमने यहाँ पे लिख लिए और अगर f of t के जगा यहाँ पे है आया तो यह अंदर के f of t के जगा भी यही आएंगा, तो देखो बाकि remaining terms जो है, वो same रहेंगी integral from 0 to infinity e to the power minus of st then यहाँ पे आ गया, that is sin square t by t ऐसा हैंगा, और into dt ठीक है यह जैसा हमने कहा था, बाहर में f of t में change अगर होगा, तो अंदर के f of t में भी change होगा, तो वो हुआ by the definition हम चल रहे अब यह सब बताने का क्या मतलब है तो अब आपको क्या करना है, इसको और इसको compare करना है, देखो यह जो हमने लिया है, i as a integral यह जो हमने लिया है, इसको इसके साथ compare करो, दोनों में क्या difference दिखाई दे रहे यह देखो, इसको हम लेंगे फिलाल equation number 2 और इसको हम लेंगे equation number 3, ठीक है equation number 2 और 3 को compare करो यह दोनों में difference क्या दिख रहे है दोनों में difference यह है, देखो, सब कुछ सेम है, सिर्फ एक चीज नहीं है equation number 2 में क्या नहीं है equation number 2 में s नहीं है देखो, यहाँ पे integral है, यहाँ भी यहाँ पे exponential है, यहाँ पे भी है लेकिन इसके exponential में minus st है जबकि इसके exponential में minus t है यहाँ पे s नहीं है इसका मतलब s का value क्या है s का value 1 है, यहाँ पे इसका मतलब s का value क्या है, 1 है confirm, यहाँ s का value 1 है remaining same है, देखो dt यहाँ भी है यहाँ पे भी है यह term भी बिल्कु सेम है इसका मतलब यह equation number 2 अगर हम by the definition लिखे तो equation number 2 हम यहाँ पे कह सकते है यहाँ s का value 1 है जैसे हमने कहां तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे from equation number 2 and 3 यहाँ पे लिखेंगे from equation 2 and 3 i equals to यह हम लिखेंगे i equals to that is यह हम लिखेंगे bracket में laplace of that is sin square t by t और यहाँ bracket के बाहर लिखना पड़ेंगा at s equals to 1 देखो यह जो हमने लिखा है यह सबसे important statement है यह हमने कैसे लिखे देखो यहाँ पे यह दोनों integral को हमने compare करने के लिए आपको कहा था तो compare करने के बाद हमें यह पता चला कि यह दोनों integral बिल्कु सेम टू सेम है लेकिन difference बस यह है कि यहाँ पे s का value 1 है इसका मतलब यह laplace का definition है तो यह भी laplace का definition है at s equals to 1 यह condition है यह भी laplace का definition है at s equals to 1 तो हमने क्या किये यही integral यहाँ पे लिख लिए देखो यह i यहाँ पे आ गया और यह integral exponential factor यह हमने as a laplace of factor लिख लिए at s equals to 1 ठीक है? ओके? और अब हम ही क्या करना है यह laplace of sin square t by t का value यहाँ पे put करना है और वो s equals to 1 पे हमें solve करना है तो कैसे solve होंगा? तो इसका answer हमारे पास है देखो equation number 1 में laplace of sin square t by t का answer है 1 by 4 log of तो यह हम यहाँ पे put करेंगे तो यह bracket के अंदर हम लिखेंगे 1 by 4 log of यह हम लिखेंगे s square plus 4 numerator में, denominator में s square और अब यहाँ पे condition लिखना पड़ेंगा at s equals to 1 और अब हमें क्या करना है यहाँ जहाँ जहाँ पे s है वहाँ वहाँ पे one put करना पड़ेंगा तो देखो यहाँ पे s है यहाँ पे s है दोनों जगा ऐस है तो वहाँ पे one put करो तो देखो one put करने के बाद क्या होंगा हम इसको यहाँ पे solve कर लेंगे बस यह last step रहेंगा फिर problem complete हो जाएंगा तो अब देखिए यह ऐसा हो जाएंगा left side में I यह as it is और right side में यह हो जाएंगा that is 1 by 4 log of 1 plus 4 divided by 1 ऐसा ठीक है हमने क्या किये S की value put कर दिये S की value हमने 1 put किये तो ऐसा हुआ और यह सिदा सिदा हम यहाँ पर लिखेंगे I equals to 1 by 4 log of 5 by 1 it means indirectly log of 5 यह देखिए log of 5 by 1 it means indirectly 5 तो यह अब हम यहाँ पर I की value put करेंगे I माने क्या है I माने यह integral है तो वो हम यहाँ लिख लेंगे therefore integral from 0 to infinity from 0 to infinity e to the power minus of t into sin square t by t into dt equals to यह क्या हुआ 1 by 4 log of 5 तीक है integral का यह देखो I के जगा यह integral हमने यहाँ put कर लिए और यह हमने 1 by 4 log of 5 लेक लिए it means जो find out कने के लिए कहा था जिसका value जो integral का value हमने find out कने के लिए कहा था वो यह हमने find out कर लिए देखो यह integral का value find out कने के लिए कहा था यह हमने find out किये यह answer आया है और finally problem यही पे complete हो गया उम्मीद करते है कि यह problem आपको समझ में आया होगा यह problem आपको अपनी practice book में जरूर solve करके देख लेना चाहिए यह important problem था इसके पहले exam में भी यह आ चुका है यह था laplace transform यह unit का आज का lecture number 32 इसके पहले के lectures में इसके जितने problems लिए थे वो भी आपको study कर लेना चाहिए और इसके आने वाले videos में हम इसके और भी number of problems कवर करेंगे ताकि इसकी अच्छी खासी practice हो जाए तो मिलते हैं next video में Thank you very much